Hey guys, welcome to our channel travel with Sarik. तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, सेफ होंगे। तो मैं आज देने वाली हूँ हमारा जो dandeli का रिजॉर्ट था उसका टूर। तो ये जो आप देख रहे हो ये पूरा पार्किंग का एरिया है, बहुत बड़ा पार्किंग का एरिया यहाँ पे है। और अभी चलते हैं अंदर और देखते हैं कि क्या क्या है। तो ये जो रिजॉर्ट का नाम है रिवर रिजॉर्ट dandeli. तो ये बहुत ही अच्छा रिजॉर्ट है dandeli में। आप अगर गूगल में सर्च करोगे तो आपको यही रिजॉर्ट फर्स्ट पे आएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये साइड में इन्होंने कॉटेज की तरह कुछ रूम बनाया है। तो हम लोग जब सुबह गए थे तो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हमने बस स्टैंड से सीधा रिजॉर्ट पे आ गए थे, तो हमको कैंप नहीं मिला था, हमको रूम मिला था। तो हम लोग रूम में थे। और ये जो है रिसेप्शन का एरिया है। और अभी चलते हैं campfire जो होता है उस तरफ देखने के लिए कि क्या क्या है। तो ये देख सकते हो, ये बहुत बड़ा एरिया इन्होंने campfire के लिए ही बनाया है। और यहाँ पे आप बैठ के campfire रात में कर सकते हो। बहुत लोग आते हैं campfire के लिए यहाँ पे। और अभी चलते हैं और एक साइड पे जहाँ पे आपको बर्थडे हो, एनिवर्सरी हो, अगर आपको सेलिब्रेट करना है तो यहाँ पे इन्होंने एक सेपरेट एरिया बनाया है, बड़ा सा मंडप जैसा कुछ बनाया है, यहाँ पे आप सेलिब्रेट कर सकते हो। अभी चलते हैं जो रिसोर्ट का रिसेप्शन एरिया है वहाँ पे देखते हैं क्या क्या है। यहाँ पे इन्होंने स्पेस का अच्छा खासा यूटिलाइजेशन किया है। यहाँ पे जो रिसेप्शन का एरिया है ना, यहाँ पे इन्होंने इंडोर गेम्स जो होता है वो उसका अरेंजमेंट यहाँ पे किया है। और यहाँ पे एक बड़ा सा एक्वेरियम आप देख सकते हो, छोटे छोटे मछली हैं यहाँ पे। तो अभी चलते हैं हमारा जो कैंटीन का एरिया है वहाँ पे, और वहाँ पे जो आउटडोर गेम वगैरह भी है वहाँ पे वो देखते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बड़ा सा आउटडोर गेम का जो एरिया है बनाया है। और इसके साइड में आप देख सकते हो कि कैंप लगा हुआ है। हम लोग तो रात में मिला था तो मैं रात में उसका टूर जरूर शेयर करूंगी। और ये है बड़ा सा कैंटीन, और कैंटीन के जस्ट सामने वहाँ पे उन्होंने कैंप लगाया है और बहुत सारे आउटडोर गेम का आपको ऑप्शन दिया है। तो अभी चलते हैं स्विमिंग पूल के तरफ, और यहाँ पे आपको रेन डांस का भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो देखते हैं कि क्या क्या है वहाँ पे। ये रहा बड़ा सा स्विमिंग पूल और उसके सामने ही इन्होंने कैंप का भी अरेंजमेंट किया है। यहाँ पे आपको कैंपिंग करने में बड़ा मज़ा आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये रेन डांस का पूरा एरिया है। तो अभी चलते हैं रिवर साइड और देखते हैं कि उसका नज़ारा कैसा है।
यहाँ पे इन्होंने चिल्ड्रंस प्ले एरिया भी बनाया है, जो बच्चे यहाँ पे आते हैं वो आराम से यहाँ पे खेल सकते हैं। तो अभी चलते हैं रिवर के ओर। और हमारा जो रिजॉर्ट है ना वो पूरा dandeli का जो रिवर है उसके साइड में ही आता है, इसलिए इसका नाम इन्होंने रिवर रिजॉर्ट रखा है। तो वहाँ पे देखते हैं कि कैसा नज़ारा है। तो ये रहा बड़ा सा रिवर। हम लोग जो प्रीवियस वीडियो में river rafting किए थे ना, तो उसी का ही पार्ट है ये। और उसके बाद हम लोग आ गए थे स्विमिंग पूल में और थोड़े मस्ती करने के बाद हम लोग रूम में चले गए थे। तो मैं मिलती हूँ आपको रात में और रिजॉर्ट का नज़ारा दिखाती हूँ। तो ये रहा रिजॉर्ट का नाइट व्यू, बहुत ही सुंदर लग रहा था और बहुत ही काम यहाँ पे था और पीस भी आपको मिल जाएगा यहाँ पे। तो अभी चलते हैं कैंप के और मैं आपको कैंप दिखाती हूँ कि कैसा है। तो ये रहा हमारा कैंप और बहुत ही सुंदर लग रहा था। यहाँ पे आराम से 3 जन सो सकते हैं। और अभी हम चलते हैं स्विमिंग पूल के और रेन डांस स्टार्ट हो चुका है और मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे होता है रेन डांस यहाँ पे। हे गाइस, तो अभी कुछ ही देर में रेन डांस स्टार्ट हो जाएगा और हम लोग थोड़ी मस्ती करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट डे हम लोग जाएंगे क्रोकोडाइल रिजर्व देखने के लिए। तो टिल then bye bye. तो अभी चलते हैं, रेन डांस को एंजॉय करते हैं और मैं मिलती हूँ आपको कल सुबह। Hey guys, good morning. तो अभी आ गए हैं हम क्रोकोडाइल रिजर्व देखने के लिए और यहाँ पे देख सकते हो कि बड़ा सा मंदिर भी है यहाँ पे। तो अभी चलते हैं अंदर और क्या क्या है मैं आपको दिखाती हूँ। तो हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं, लेकिन हमको इतना अच्छा नहीं लगा क्योंकि इतने ज़्यादा क्रोकोडाइल यहाँ पे नहीं थे। तो शायद बारिश के मौसम में यहाँ पे होते होंगे, लेकिन हम लोग तो समर में गए थे तो इतना हमको नहीं देखने को मिला। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो मैं मिलती हूँ आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में और एक नई डेस्टिनेशन के साथ। तो till then bye bye, take care.